नमस्कार दोस्तों, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा शुक्रवार को करें ये स्तोत्र पाठ, कभी नहीं होगी पैसों की तंगी। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। दोस्तों, इस स्रोत को सुनने मात्र से आपके जीवन में आ रही पैसों की सभी समस्याएं अर्थात पैसों की तंगी सदा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, स्रोत को पूरा सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। शुक्रवार को करें यह स्तोत्र पाठ, कभी नहीं होगी पैसों की तंगी। आर्थिक तंगी, दरिद्रता व अन्य पैसों से संबंधित समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए हमारे शास्त्रों में कई उपाय बताए गए हैं। इन उपायों के माध्यम से हम इस सभी परेशानियों से आसानी से छुटकारा पा लेते हैं। दोस्तों, आज का समय ऐसा है जब धन की कमी हो तो पल भी जीना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, मनुष्य मेहनत तो बहुत करता है पर फिर भी कई बार भाग्य साथ नहीं देता। हम बहुत परेशान होकर रह जाते हैं, कहीं से भी धन का आगमन दिखाई ही नहीं देता, पर खर्चे इतने होते हैं कि कहना ही क्या। दोस्तों, मेहनत करने के बाद भी मेहनत हाथ नहीं पड़ती, मनुष्य का जीवन नीरस हो जाता है। परेशानियां ही परेशानियां जीवन में भरी रहती हैं, मेहनत के बाद भी फल नहीं मिलता। दोस्तों, ऐसे में क्या करें कि जिससे हमारी मेहनत हमें फल दे। दोस्तों, इसके लिए आपको एक ऐसा स्रोत सुनाने जा रही हूँ जिसे आज शुक्रवार को सुनने के बाद प्रतिदिन सुनेंगे तो आपकी हर परेशानी तो दूर होगी ही, आपके यहाँ कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, इस स्रोत को पूर्ण श्रद्धा और विश्वास से सुनना, विश्वास के बिना तो कुछ भी नहीं होता। सो दोस्तों, पूरे विश्वास से यदि आप प्रतिदिन इस वीडियो को सुनेंगे तो देखना आपके जीवन से निराशा दूर हो जाएगी, धन दौलत बेशुमार आपके पास आएगी।
दोस्तों, लक्ष्मी प्राप्त करने के लिए धन की देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहिए। इसलिए लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए सबसे अच्छा दिन शुक्रवार का है। इस दिन लक्ष्मी प्राप्ति के लिए दुर्लभ श्री Ashtalakshmi Stotram करना चाहिए। इसका शुक्रवार के दिन श्रद्धा पूर्वक पाठ करने से व्यक्ति को स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। स्तोत्र का पाठ करने के लिए घर को गंगा जल से शुद्ध कर लें, अर्थात एक कटोरी में थोड़ा सा गंगा जल लेकर सारे घर में छींटा दे दें और फिर ईशान कोण की दिशा में, ईशान कोण अर्थात उत्तर पूर्व की दिशा में माता लक्ष्मी की चांदी की प्रतिमा या तस्वीर लगा लें। इसके साथ ही यदि श्री यंत्र हो तो उसे भी स्थापित कर लें। श्री यंत्र को सामने रख उसे प्रणाम करना चाहिए और श्री यंत्र को भी गंगा जल से स्नान कराएं। उस पर गुलाब के फूल चढ़ाएं और धूप दीप गंध जरूर दिखाएं। इसके पश्चात उक्त मंत्र बोलना चाहिए। पूजा करने के बाद लक्ष्मी जी की कथा सुने और इस दिन लक्ष्मी जी को खीर का भोग जरूर लगाएं। Ashtalakshmi Stotram. दोस्तों, Ashtalakshmi Stotram हमारे जीवन में अष्ट सिद्धि नवनिधि की प्राप्ति करवाता है। आद्या लक्ष्मी सुमनस वंदित सुंदरी माधवी चंद्र सहोदरी हेममये मुनिगण वंदित मोक्ष प्रदायनी मंजुल भाषिनी वेदनुते पंकज वासिनी देव सुपूजित सद्गुण वर्षिणी शांतियुते जय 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 हे मधुसूदन कामिनी आद्य लक्ष्मी परिपाल्य माम। धान्य लक्ष्मी ऐकलि कलमश नाशिनी कामिनी वैदिक रूपिणी वेदमये क्षीर समुद्भव मंगल रूपिणी मंत्र निवासिनी मंत्रयुते मंगलदायनी अंबुजवासिनी देवगणाश्रित पादयुते जय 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 हे मधुसूदन कामिनी धान्य लक्ष्मी परिपाल्य माम। धैर्य लक्ष्मी जयवर वर्षिणी वैष्णवी भार्गवी मंत्र स्वरूपिणी मंत्रमये सुरगण पूजित शीघ्र फलप्रद ज्ञान विकासिनी शास्त्रनुते भव भय हारिणी पाप विमोचिनी साधु जनाश्रित पादयुते जय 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 हे मधुसूदन कामिनी धैर्य लक्ष्मी परिपाल्य माम। गज लक्ष्मी जय जय दुर्गति नाशिनी कामनी सर्व फल प्रद शास्त्रमये रथ गज तुरग पदाति समावृत परिजन मंडित लोकनुते हरिहर ब्रह्म सुपूजित सेवित ताप निवारण पादयुते जय जय हे मधुसूदन कामिनी गजरूपेण Lakshmi परिपाल्य माम। संतान Lakshmi ऐ खग वाहिनी मोहिनी चक्रिणी राग विवर्धिनी ज्ञानमये गुणगण वारिधि लोक हितैषिणी सपत स्वर भूषित गाननुते सकल सुर असुर देव मुनीश्वर मानव वंदित पादयुते जय जय हे मधुसूदन कामनि संतान Lakshmi परिपाल्य माम। विजय Lakshmi जय जय कमलासिनी सदगति दायनी ज्ञान विकासिनी ज्ञानमये अनुदिन मर्चित कुंकुम धूसर भूषित वसित वाद्युते कनक धरा स्तुति वैभव वंदित शंकर देशिक मान्य पदे जय जय हे मधुसूदन कामने विद्या Lakshmi परिपाल्य माम। विद्या Lakshmi प्रणत सुरेश्वर भारती भार्गवी शोक विनाशनि रतनमये मणिमय भूषित करण विभूषण शांति समावृत हास्य मुखे नवनिधि दायनि कलमल हारिणि कामित फलप्रद हास्ययुते जय जय हे मधुसूदन कामनि विद्या Lakshmi सदा माम पाल्य। धिमि धिमि धिंदिमि धिंदिमि दिंधिमि दुंधु विनाद पूरनमये घुम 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 शंख निनाद सुवाद्य नुदते वेद पुराण इतिहास सुपूजित वैदिक मार्ग प्रदर्शिते जय जय हे मधुसूदन कामिनी धन Lakshmi रूपेण पाल्य माम। Ashtalakshmi नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विष्णु वक्ष स्थलारूढ़े भक्त मोक्ष प्रदायिनी शंख चक्र गदा हस्ते विश्वरूपिणी ते जय जगन्मात्रे च मोहिन्य मंगलम शुभ मंगलम इति श्री Ashtalakshmi Stotram संपूर्णम। बोलो Lakshmi माता की जय। दोस्तों, इस वीडियो को पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय माँ Lakshmi जरूर लिखें। दोस्तों, इस स्रोत को आप शुक्रवार को सुनने के बाद प्रतिदिन सुने, देखना आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।